ऑल इंडिया महिला कांग्रेस के अध्यक्ष अलका लांबा जी महाराष्ट्र के तीन दिवसीय दौरे पे हैं। मुंबई में आज वो मौजूद हैं और इस बीच उन्होंने कई महिलाओं को संबोधित किया। जिस तरीके से कांग्रेस पूरी तरह से तैयार नजर आ रही है लोकसभा चुनाव को लेकर, भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो है वो भी शुरू हो चुकी है। आप भी मुंबई आई हैं, कई महिलाओं को आपने संबोधित किया, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, महिला कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर जो मुझे जिम्मेदारी मिली है महिला कांग्रेस के संगठन को मजबूत करने के लिए, उसी के तहत मैंने महाराष्ट्र और मुंबई कांग्रेस की आज कार्यकारिणियों को बुलाया, उनसे बात हुई, संगठन में कहाँ हमें ताकत देनी है। मकसद ये है कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा 20 मार्च को मुंबई में आकर जो है समाप्त होगी और उसका एक भव्य कार्यक्रम महिलाओं की हिस्सेदारी, नारी न्याय का नारे के साथ हम भारत जोड़ो न्याय यात्रा को कामयाब करने की पूरे भरसक प्रयास में महिला जुड़ना चाह रही है। 2024 का चुनाव भी हमारे बिल्कुल सामने खड़ा हुआ है। India अलायंस गठबंधन की लगातार मीटिंगें हो रही हैं और स्वाभाविक है पहली सूची India अलायंस की आएगी और हम पूरी ताकत के साथ इस तानाशाह और लोकतांत्रिक सरकार को हराने जा रहे हैं।
महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते जिस तरीके से आज आपने सभी को संबोधित किया है, तो क्या एजेंडा रहेगा, क्या प्लानिंग रहेगी केवल जो महिलाएं हैं कांग्रेस की मुंबई तौर पे या फिर अगर हम पूरे राज्य की बात करें, पूरे देश की बात करें उसमें?
देखिए, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का आंकड़ा आया है, वो कहते हैं 2019 से 21 तक मात्र दो साल में 10 लाख बच्चियां गायब हो चुकी हैं। और राज्य कौन से हैं दो सबसे ऊपर जो है वो आपका एक आता है मध्य प्रदेश, दूसरा आता है आपका महाराष्ट्र। 10 लाख बच्चियां घरों से लापता हैं, कहाँ हैं? सुप्रीम कोर्ट की फटकार भी लगी है। तो महिला सुरक्षा जो मामला है वो बहुत ज़रूरी मामला है। महिला सुरक्षा के बाद महिला आरक्षण, भागीदारी की बात हो रही है, राहुल गांधी जी का नारा है भागीदारी न्याय और नारी न्याय। भागीदारी है कि 33% आरक्षण कानून तो बन गया, लेकिन लागू कब होगा नहीं मालूम है। अगर वो लागू होता तो स्वाभाविक था लोकसभा चुनाव और अभी जो महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव होने हैं उसमें आप 33% सीटों पर महिलाओं को लड़ते हुए, सदन में पहुंचते हुए, देश के विकास में भागीदारी करती हुई उनका हक उन्हें मिलते हुए देखती, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। तो ये लड़ाई जो है वो भागीदारी न्याय और नारी न्याय को लेकर भारत जोड़ो न्याय यात्रा के माध्यम से लड़ी जा रही है।
महाराष्ट्र में लोकसभा सीटें जो हैं उसे लेकर क्या प्लानिंग हो रही है? महिला कांग्रेस होने के नाते क्या महिलाओं का क्या योगदान रहेगा इसमें?
देखिए, India अलायंस के गठबंधन की मीटिंगें चल रही हैं महाराष्ट्र के बड़े नेताओं के साथ और मुझे पूरा भरोसा है महाराष्ट्र की सभी सीटों पर हम India अलायंस का एक उम्मीदवार, मजबूत उम्मीदवार देने में कामयाब होंगे। और उसमें अब देखना है कि कांग्रेस के कितनी सीटों पर लड़ती है। स्वाभाविक है हमारी कोशिश रहेगी कि उन सीटों पर हम दमदार, जो हमारी सक्षम महिलाएं हैं, नीचे बहुत चुनाव लड़ चुकी हैं, आ, उनको हम लोग जो है नाम प्रस्तावित करें। स्वाभाविक है महिला कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर हम उन महिलाओं का भी नाम पार्टी को देंगे और उम्मीद है महिलाएं भी आपको इन चुनावों में जो है बिना आरक्षण वाली सीटों पर भी लड़ते और जीतते हुए दिखेंगी।
India गठबंधन की अगर हम बात करें तो एक तरफ सीट शेयरिंग की बैठकें हो रही हैं, मीटिंग्स लगातार हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ कई ऐसे बड़े नेता हैं जो कि ऐसी खबरें आ रही हैं कि वो पीछे हटते नजर आ रहे हैं। वहीं नीतीश कुमार की अगर बात करें तो उनकी भी ऐसी स्थिति सामने नजर आ रही है। कोई भी ऐसी पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन खबरें ऐसी सामने आ रही हैं, तो इसे आप किस तरह से देखती हैं?
देखिए, खबरों में बहुत कुछ चलता है, लोकतंत्र है, चर्चा हर स्तर पर होती है और चर्चा चल रही है। बात यह है कि India गठबंधन जो है वो क्या कर रहा है, कहाँ कर रहा है, वो सब दिख रहा है, क्योंकि लोकतंत्र है, हर तरह की आवाज़ हो रही है, मीटिंगें हो रही हैं, सब कुछ आपके सामने भी आ रहा है। लेकिन कोई ये नहीं पूछता कि भाजपा के एनडीए में 38 दल हैं, 38 दलों की खिचड़ी है, वहाँ की बैठकें कहाँ हो रही हैं, कौन कर रहा है, भाजपा का महाराष्ट्र में क्या गठबंधन है, कितनी सीटों पे कौन लड़ेगा, है ना, ये किसी को नहीं पता है। पंजाब में शिवसेना इनका साथ छोड़ चुकी है, कोई नहीं पूछता शिवसेना ने साथ, सॉरी अकाली दल ने पंजाब में सा, साथ छोड़ा, भाजपा का कैसे लड़ेंगे। कोई भाजपा से ये नहीं पूछ रहा कि तमिलनाडु में ए आई ए डी एम के ने आपका साथ छोड़ दिया, वहां कैसे लड़ेंगे। कोई भाजपा से ये नहीं पूछ रहा है कि हरियाणा में जे जे पी दस सीटों पर लड़ने की बात कर रही है, वहां क्या होगा। तो कोई भाजपा से नहीं पूछ रहा, क्योंकि वहां पर एक अकेला तानाशाह सब पर भारी अड़तीस दलों पर, किसी की हिम्मत नहीं है कि लोकतंत्र के तहत चर्चा की मांग कर ले, सीट शेयरिंग। हमारे यहाँ लोकतंत्र है। और मैं एक चीज आपको जरूर बता रही हूँ, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स पूरी तरह से दबाव हमारे जो गठबंधन है उनके ऊपर है, उनके नेताओं पर है। आपने देखा जैसे India अलायंस बना, सबसे पहले हमला एनसीपी और शिवसेना पर बोला। India अलायंस के बनते ही एनसीपी को दो फाड़ किया गया, शिवसेना को दो फाड़ किया गया, और ये हरकतें आज भी इनकी जारी हैं। हमारे बहुत से घटक दल हैं जो हमारे India अलायंस में हैं, उन पे बहुतों पर ईडी के फर्जी झूठे मामले दस साल से ये सरकारें चल रहे हैं, नतीजे पर नहीं पहुंचा पाए कि आपने इतने ईडी के मामले दर्ज कर दिए, दस साल का समय ले लिया, लेकिन दोषी करार नहीं दे पाए। आज भी सिर्फ पूछताछ पूछताछ करके एक हैरासमेंट कहें, एक दबाव की राजनीति कहें। बहुत से नेता जो भ्रष्ट थे, जो भ्रष्ट थे, अजीत पवार जी सत्तर हजार करोड़ का घोटाले का जिक्र खुद प्रधानमंत्री जी करते थे ना, चक्की पिसाने के बाद ईडी के मामले थे, छगन भुजबल जी हों, राणे जी हों, क्या हुआ उन सब मामलों का? सब मामले ठंडे बस्ते में डाल के खत्म करके बंद करके उन्हें भाजपा में लेकर उप मुख्यमंत्री मंत्री बनाकर बिठाया हुआ है। सो आज वो दबाव अभी है, जो भ्रष्ट है, जो डरे हुए हैं, स्वाभाविक है भाजपा उन्हें डराकर भाजपा में ले लेगी, जेल नहीं भेजेगी। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिन पे ईडी का दबाव बनाया जा रहा है, पर वो ईमानदार हैं, वो जेल जाने को तैयार हैं। जैसे झारखंड के हम हमारे मुख्यमंत्री, हमारे छत्तीसगढ़ राजस्थान में हमारी सरकार थी, बीच चुनाव में आपने देखा किस तरीके से दोनों राज्यों में हमारी सरकार थी और ईडी को भेजकर बीच चुनाव में क्या खेल इन्होंने करने की कोशिश की, लेकिन वो डरे नहीं और आज भी कांग्रेस के साथ मजबूती से खड़े हुए। तो ये भाजपा इन संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करके लगातार दबाव बना रही है। कोई बड़ी बात नहीं, चुनाव के तारीखें की घोषणा होते ही कोई बड़ी बात नहीं, जिस दिन तारीख घोषणा होगी उसी दिन भाजपा की ईडी दोबारा से सक्रिय हो जाएगी और उन सभी हमारे जो सहयोगी राजनीतिक दल है या उनके नेताओं के घर पर आपको दबाव बनाते हुए चुनाव को प्रभावित करते हुए दिखेगी, क्योंकि चुनाव 15 और 20 दिन का होता है। चुनाव आयोग पूरी तरह से समझौते कर चुका है। चुनाव आयोग की नियुक्ति और दो सदस्यों की नियुक्ति का फैसला किसने किया था? सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजेस की बेंच का फैसला था कि चुनाव आयुक्त और सदस्य निष्पक्ष होने चाहिए, मतदाता का लोकतंत्र पे उस पर विश्वास होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजेस की बेंच का फैसला था कि मुख्य चुनाव आयुक्त और दो सदस्यों की नियुक्ति अब अकेले सरकार नहीं करेगी, प्रधानमंत्री, नेता विपक्ष और मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस ऑफ India होंगे। क्या हुआ? लोकतंत्र की हत्या की। डेढ़ सौ विपक्ष के सांसदों को एक ही बार में सदन से निलंबित कर दिया और सत्ता संख्या दम पर अध्यादेश कानून को पलट दिया कि अब मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में मुख्य न्यायाधीश नहीं होंगे। मुख्य न्यायाधीश जो देश में सर्वोच्च न्यायाधीश है, जो न्याय कर रहा है, उस पर केंद्र की सरकार को भरोसा नहीं, उन्हें बाहर करके टू इस टू वन से फैसला कर लिया कि मुख्य चुनाव आयुक्त अब सरकार के दो लोग और एक नेता विपक्ष तय करेगा। तो समझ आ रहा है दो हज़ार चौबीस से पहले ये खेल क्या है और चुनाव आयुक्त पे पूरा दबाव है। कैसे दबाव है? जयराम रमेश जी हमारे जो है कम्युनिकेशन इंचार्ज, पाँच महीने में पाँच पत्र मुख्य चुनाव आयुक्त को लिख चुके हैं, मुलाकात का समय मांग रहे हैं। देश भी देख रहा है कि क्या मजबूरी है, किस दबाव में है मुख्य चुनाव आयुक्त कि लोकतंत्र में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी, सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस और India अलायंस के लोग मुख्य चुनाव आयोग से समय मांग रहे हैं, बात करना चाहते हैं चौबीस के चुनाव से पहले, और वो समय नहीं देते हैं। तो यहीं से आप समझ जाइए कि पूरा लोकतंत्र में संवैधानिक संस्थाओं पर पूरी तरह से दबाव है और ये खेल अब देश देख रहा है और ये लड़ाई देश लड़ेगा।
आखिरी सवाल पूछना चाहूँगी, जिस तरीके से विधानसभा चुनाव अब आने वाले हैं महाराष्ट्र में लोकसभा के बाद, तो कांग्रेस में किस तरह के फेरबदल होने ज़रूरी हैं? जिस तरीके से आपने आज बैठक ली है, तो पिछले बार के चुनाव में परफॉर्मेंस के बाद इस साल परफॉर्मेंस किस तरह अलग होना चाहिए, क्या तैयारी होगी इस बार में?
देखिए, हमारे महासचिव इंचार्ज बड़े वरिष्ठ नेता हैं रमेश चेन्निथला जी, उन्हें प्रभार दिया गया मुंबई महाराष्ट्र का। कल भी वो वहीं यहीं पर थे। निरंतर महाराष्ट्र मुंबई के नेताओं से वो मीटिंगें और बैठकें कर रहे हैं। संगठन को मजबूत करने पर बात हो रहा है। राहुल गांधी जी की यात्रा जो आ रही है 20 मार्च को, उसे कामयाब करना और 24 के चुनाव के साथ साथ आपका महाराष्ट्र विधानसभा के भी चुनावों पर बात हो रही है कि किस तरीके से। तो स्वाभाविक तौर पर आ, मुझे लगता है जब यात्रा यहाँ पर आ जाएगी उसके बाद स्थितियाँ और तेज़ी से बदलेंगी और उससे पहले आचार संहिता भी उम्मीद है लग चुकी होगी और हमारे उम्मीदवार भी मैदान में उतर चुके होंगे। तो बहुत तेज़ी से आप देखेंगे कि भाजपा पूरी सीटों पर इनका इस बार सुपड़ा साफ होगा। धन्यवाद।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। मेरे साथ ऑल इंडिया महिला कांग्रेस की अध्यक्ष अलका लांबा जी थी। आज उन्होंने महिला कांग्रेस जो सभी पदाधिकारी हैं, कार्यकर्ता हैं, उनसे आज उन्होंने बैठक ली, उन्हें संबोधित किया। तीन दिवसीय महाराष्ट्र के इस दौरे पर उन्होंने कई लोगों से बात की। कैमरा पर्सन कृष्णा खापरे के साथ मैं लता शर्मा, ABP news, मुंबई।